नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tiwari Academy में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा 10 के सामाजिक विज्ञान में भूगोल के अध्याय 4 के विषय में। भूगोल का अध्याय 4 जिसका शीर्षक है कृषि। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि यह अध्याय हमारे लिए बिल्कुल भी नया नहीं है। हम इससे परिचित हैं, न सिर्फ अपने आसपास के लोगों द्वारा बल्कि हमारी पाठ्यपुस्तक द्वारा भी। हमने अपनी पिछली कक्षाओं में निसंदेह इस अध्याय के विषय में बहुत कुछ पढ़ रखा है। तो आज इस अध्याय में क्या कुछ खास है हमारे लिए, चलिए शुरू करते हैं इस अध्याय को, इस वीडियो को, और बढ़ते हैं आगे और सब कुछ हम एक क्रम से समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले पैराग्राफ में हमें यह दिया हुआ है दोस्तों कि अगर हम बात करें हमारे अपने देश भारत की, तो यह एक कृषि प्रधान देश है। यह लाइन आपके लिए नई नहीं है, आपने यह पहले भी सुनी है। कृषि की दृष्टि से यानी खेती की, किसानी की दृष्टि से भारत एक महत्वपूर्ण देश है। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इसकी दो तिहाई जनसंख्या, बिल्कुल तीन में से दो है ना, दो तिहाई जनसंख्या कृषि कार्यों में संलग्न है। अब आप इसे ऐसा मत समझिए कि वो डायरेक्टली कृषि पर डिपेंडेंट है, इनडायरेक्टली भी ऐसे बहुत सारे काम हैं जो कि कृषि से जुड़े हुए हैं, जो कि कृषि के अंतर्गत ही आते हैं। इसके विषय में हम बहुत ही विस्तार से इस अध्याय में आगे चर्चा करेंगे। दोस्तों, कृषि की अगर हम बात करें तो ये एक प्राथमिक क्रिया है, है ना, एक प्राइमरी सेक्टर में आने वाला काम है जो हमारे लिए अधिकांश खाद्यान्न उत्पन्न करती है, है ना। दोस्तों, मुझे ये बताने की आवश्यकता नहीं है कि खाद्यान्न से क्या तात्पर्य है। दोस्तों, खाद्यान्न के अतिरिक्त यह विभिन्न उद्योगों के लिए कच्चा माल भी पैदा करती है। कच्चा माल क्या होता है? जो हमें सीधे तौर पर प्रत्यक्ष रूप से प्रकृति से प्राप्त होता है और फिर हम अपनी ज़रूरतों या अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए उसे प्रोडक्ट में यानी कि उत्पाद में परिवर्तित कर देते हैं, है ना। जैसे बात कर लीजिए मैदे की, आटे की, तो यह कच्ची सामग्री हो गई और इसके पश्चात हम जब बिस्किट खाते हैं तो वह हो गया हमारा उत्पाद, ठीक है ना। मुझे उम्मीद है आपको सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं। दोस्तों, इसके अतिरिक्त कुछ उत्पादों का यहाँ पर जिक्र है, जैसे कि चाय, कॉफ़ी, मसाले आदि, इनका भी निर्यात किया जाता है। दोस्तों, कृषि के प्रकारों पर अब हम चर्चा करेंगे। कृषि दोस्तों हमारे देश की प्राचीन आर्थिक क्रिया है। कृषि कोई आज से किया जाने वाला कार्य नहीं है। कृषि काफ़ी लंबे समय से हमारे देश में की जा रही है और हमने इसको छठी कक्षा से पढ़ना शुरू किया था। याद कीजिए जब हम सिंधु घाटी सभ्यता के विषय में पढ़ रहे थे और सबसे पहले जो फसल उगाई गई थी वो थी जौ और गेहूं की। मुझे याद है कि आपको ये याद ज़रूर होगा। दोस्तों, पिछले हज़ारों वर्षों के दौरान भौतिक पर्यावरण, प्रौद्योगिकी और सामाजिक सांस्कृतिक रीति रिवाजों के अनुसार खेती करने की विधियों में सार्थक परिवर्तन हुआ है। निरंतर हमने अपनी टेक्नोलॉजी को आगे बढ़ाया है और नई नई तकनीकी का, तकनीक का हम जो है उपयोग करते आ रहे हैं और इसी से जो हम कह सकते हैं कि हमारी जो प्रौद्योगिकी है उसमें, उसके द्वारा जो विधियां हैं कृषि की, खेती करने की, उसमें एक सार्थक परिवर्तन हुआ है। परिवर्तन तो है लेकिन कैसा है, सार्थक है। यही कुछ शब्द हैं दोस्तों जो आपके विषय में ये बताते हैं। मान लीजिए आपसे किसी ने प्रश्न पूछा और आपने अपना उत्तर जो है वो समझाने के तौर पे दे दिया, लेकिन आपका जो शब्दकोश है वह कितना मजबूत है इस बात पर निर्भर करता है कि आपके द्वारा दिए गए उत्तर से पूछने वाला कितना प्रभावित होगा। तो याद रखिए, जब भी आप किसी विषय को पढ़ें, सुनें, समझने की कोशिश करें तो उस विषय के शब्दों पर बहुत ध्यान दिया कीजिए, ठीक है ना, क्योंकि ये शब्दकोश ही है जो आपको विषय विशेषज्ञता दिलाता है, हासिल कराता है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। जीवन निर्वाह के लिए खेती से लेकर वाणिज्यिक खेती तक कृषि के अनेक प्रकार हैं हमारे सामने। दोस्तों, वर्तमान समय यानी आधुनिक समय की अगर हम बात करें तो भारत के विभिन्न भागों में निम्नलिखित प्रकार के कृषि तंत्र अपनाए गए हैं। कौन-कौन से हैं, आइए इस पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले हमारे सामने दिया गया है प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि। इसमें क्या होता है, चलिए इसे समझते हैं। दोस्तों, इस प्रकार की जो खेती होती है ना, कृषि होती है, उसमें क्या किया जाता है कि भारत के कुछ भागों में अगर आप देखेंगे तो अभी भी ये कृषि हो रही है। प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि जो है ये भूमि के छोटे टुकड़ों पर आदिम कृषि औजारों जैसे कि लकड़ी के हल हो गए, लकड़ी द्वारा बनाए गए, डाव जिसे कहते हैं, खुदाई करने वाली छड़ी और परिवार या समुदाय श्रम की मदद से की जाती है इस ये खेती। और दोस्तों, इस प्रकार की जो खेती है, जो कृषि है, यह प्रायः मानसून, मृदा की प्राकृतिक उर्वरता और फसल उगाने के लिए अन्य पर्यावरणीय परिस्थितियों की उपयुक्तता पर भी निर्भर करती है। मुझे उम्मीद है आपको ये सब चीज़ें समझ में आ रही है, ठीक है ना। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और आगे हम ये देख रहे हैं कि यह कर्तन एवं दहन प्रणाली जिसका जिक्र आया है और यह भी हमारे लिए नई नहीं है। हमने इसके पिछली कक्षाओं में, सातवीं में मुझे याद आ रहा है कि इतिहास में हमने इसके विषय में पढ़ा था। याद कीजिए कक्षा आठ में भी हमने इसके विषय में पढ़ा था। और किसान जो है दोस्तों इसमें क्या करते हैं मैं आपको समझा देता हूँ कि ज़मीन के टुकड़े जो है ना उसको साफ़ करते हैं और उन पर अपने परिवार के भरण पोषण के लिए अनाज व अन्य खाद्य फसलें जो हैं वो उगाते हैं। इसमें होता यह है कि जो बड़े-बड़े पेड़ होते हैं ना जंगलों में, उनके ऊपरी हिस्से को काट दिया जाता है। यह मैं आपको बताता हूँ, सिर्फ इतना कहकर के नहीं छोड़ सकता कि पिछली कक्षाओं में हमने पढ़ा है, मुझे याद भी आपको दिलाना पड़ेगा, ये भी मेरी ही जिम्मेदारी है, तो ध्यान से सुनिएगा। इसमें हम वनों के बड़े-बड़े पेड़ पौधों के ऊपरी हिस्से को काट देते हैं जिससे धूप आने में कोई कठिनाई ना हो, और ऊपर के हिस्सों को जब हम काटते हैं वृक्षों के तो उनको जला दिया जाता है और जलाने के बाद जो उनकी राख होती है उसको भूमि पर जो है बिछा दिया जाता है, फैला दिया जाता है। इससे क्या होता है कि मिट्टी की जो उर्वरता है वो बढ़ जाती है, ठीक है ना। इसी को कहते हैं कर्तन दहन प्रणाली। अब मुझे उम्मीद है कि आपको पूरी तरह से स्मरण आ गया होगा। दोस्तों, यहाँ पर दिया हुआ है कि किसान ज़मीन के टुकड़े साफ करके उन पर अपने परिवार के भरण पोषण के लिए अनाज और अन्य खाद्य फसलें उगाते हैं। जब मृदा की उर्वरता कम हो जाती है तो किसान उस भूमि के टुकड़े से स्थानांतरित हो जाते हैं, यानी एक जगह से दूसरी जगह स्थापित हो जाते हैं और कृषि के लिए भूमि का दूसरा टुकड़ा साफ करते हैं। दोस्तों, इस प्रकार से स्थानांतरण करते रहने से जो पहले भूमि छोड़ी थी उसमें क्या होता है, प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा मिट्टी की उर्वरता शक्ति पुनः बढ़ जाती है। दोस्तों, चूंकि किसान उर्वरक अथवा अन्य आधुनिक तकनीकों का प्रयोग नहीं करते, इसलिए इस प्रकार की कृषि में उत्पादकता यानी कि प्रोडक्टिविटी कम होती है, जिसका अर्थ है कि उत्पाद यानी प्रोडक्ट कम प्राप्त होता है। दोस्तों, देश के विभिन्न भागों में इस प्रकार की कृषि को विभिन्न नामों से जाना जाता है। अब ये नाम कौन से हैं, आइए इस पर विचार करते हैं। दोस्तों, उत्तर पूर्वी राज्यों असम, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड में इसे झूम कहा जाता है, यानी झूमिंग कृषि। दोस्तों, मणिपुर में पामलू कहा जाता है और छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में इसे कहा जाता है दीपा। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी समझ में आई है। और दोस्तों, जब भी मैं आपके समक्ष किसी स्थान का नाम लेता हूँ ना, तो मेरी आपसे ऐसी अपेक्षा रहती है कि आप उस स्थान के नाम को कल्पना द्वारा देख रहे हैं नक्शे में, विश्व के अथवा भारत के, है ना। ऐसा करने से आपका न सिर्फ भूगोल मजबूत होगा, बल्कि आपकी जो क्षमता है स्मरण रखने की, वह भी अपने आप बढ़ जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब फिलहाल बात करते हैं झूम पे। एक जानकारी दी हुई है और इसमें हमें यह बताया गया है कि कर्तन दहल प्रणाली यानी स्लैश एंड बर्न कृषि को मैक्सिको और मध्य अमेरिका में मिल्पा, वेनेजुएला में कोनुको, ब्राज़ील में रोका, मध्य अफ्रीका में मसोले, इंडोनेशिया में लदांग और वियतनाम में रे के नाम से जाना जाता है, है ना। देखिए कितनी सारी जानकारी कितनी कम लाइनों में हमारे सामने प्रस्तुत की गई है। अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हमें यह बताया गया है कि भारत में भी यह प्रारंभिक किस्म की खेती अनेक नामों से जानी जाती है, जैसे मध्य प्रदेश में बेबर या दहिया। अगर आप में से कोई मध्य प्रदेश में है तो याद रखिएगा बेबर या दहिया, है ना। आंध्र प्रदेश में पोडू, ये भी याद रखिएगा, या फिर इसे कहा जाता है आंध्र प्रदेश में पेंडा, है ना। उड़ीसा में इसे कहा जाता है पामाडाबी या कुमान या फिर बरीगा। और पश्चिम घाट में कुमारी, दक्षिण पूर्वी राजस्थान में वालरे, वाल्ट्रे। हिमालयन क्षेत्र की अगर हम बात करें, अगर आप हिमालयन क्षेत्र से हैं तो याद रखिएगा इसे कहा जाता है खिल। झारखंड में कहा जाता है कुरुआ और उत्तर पूर्वी प्रदेशों में झूम। मुझे उम्मीद है आपको यह याद हो गया होगा। दोस्तों, जब भी ऐसी अधिकतम चीज़ें आपके सामने आए ना, जिसमें आपको ऐसा लगे कि इसमें इसको याद करने से जो है कन्फ्यूजन पैदा हो सकता है, तो मैं आपको एक बात बता दूं कि ये चीज़ ना आपकी रिवीजन मांग रही है, प्रैक्टिस मांग रही है। अगर आपने रिवीजन कर लिया तो आप पहुंच जाएंगे कन्फ्यूजन से कंक्लूजन तक।
ठीक है ना। तो जितना आप रिवीजन करेंगे और ध्यान से समझते हुए पढ़ेंगे उतना आपको चीज़ें याद रहेगी। और किस प्रकार से प्रश्नों के उत्तर दिए जाते हैं, कैसे प्रश्नों को याद किया जाता है, सब कुछ आपको इस अध्याय में, इस अध्याय से संबंधित जो भी है जानने का अवसर मिलेगा। तो वीडियो को बड़े इत्मीनान से देखते रहिए। दोस्तों, अब देखिए इस चित्र को। इस चित्र में आपको क्या नज़र आ रहा है? दोस्तों, रिंझा असम में डिफू के बाहरी क्षेत्र में अपने परिवार के साथ एक गांव में रहती है। कौन? रिझा, ठीक है ना। कहाँ रहती है? असम में रहती है। असम में कहाँ पे? डिफू के बाहरी क्षेत्र में रहती है। क्या वह अकेले रहती है? नहीं नहीं, वह रहती है अपने परिवार के साथ। शहर में रहती है? नहीं नहीं, वह एक गांव में रहती है। और वह अपने परिवार के सदस्यों द्वारा एक भूमि के टुकड़े पर उगी वनस्पति को काटती है और काटकर और फिर उसे जलाकर साफ करते देखकर आनंद का अनुभव करती है। यह सब कुछ उसके सामने होता है। वह प्रायः परिवार के सदस्यों के साथ बांस के नाले द्वारा झरने से पानी लाकर अपने खेत को सिंचित करने में सहायता भी करती है और वह अपने परिस्थान से लगाव रखती है और जब तक संभव हो यहाँ रहना चाहती है। परंतु इस छोटी बच्ची को अपने खेत में मिट्टी की घटती उर्वरता के विषय में कुछ भी पता नहीं है, जिसके कारण उसके परिवार को अगले वर्ष नए भूमि के टुकड़े की तलाश करनी होगी। दोस्तों, इस पैराग्राफ में जो हमें जानकारी दी है वह क्यों दी गई, क्या आपने सोचा है? हमें यह बताने के लिए कि जब इस प्रकार से खेती या कृषि की जाती है तो हमें एक स्थान छोड़कर दूसरे स्थान पर जाना पड़ता है और कारण होता है हमारी तकनीकी में कमी, ठीक है ना। मुझे उम्मीद है कि हम हमेशा वो देख पाएँ जो हमें दिखाई दे रहा है उसके थोड़े से आगे, है ना। इसे ही कहते हैं दूरदर्शिता और अच्छी समझ का परिचय। चलिए फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं और बढ़ते हैं अपने अगले प्रकार के ऊपर, जो है गहन जीविका कृषि। दोस्तों, इस प्रकार की कृषि या खेती उन क्षेत्रों में की जाती है जहां पर भूमि पर जनसंख्या का दबाव अधिक होता है, यानी कम भूमि में अधिक जनसंख्या निवास करती है। यह श्रम गहन खेती है जहां अधिक उत्पादन के लिए अधिक मात्रा में जैव रासायनिक निवेशों और सिंचाई का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। आप याद तो रखेंगे, जैव रासायनिक निवेशों को बढ़ा दिया जाता है और सिंचाई का प्रयोग भी अधिक किया जाता है। क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्यों किया जाता होगा? कारण है उत्पादकता में वृद्धि कर देना, क्योंकि जनसंख्या की तो वृद्धि यहाँ पर हम देख ही सकते हैं, कम भूमि में अधिक लोग निवास कर रहे हैं, यही कारण है। दोस्तों, भूस्वामित्व में विरासत के अधिकार के कारण पीढ़ी दर पीढ़ी जोतों का आकार छोटा और अलाभप्रद होता जा रहा है। कैसे, इस बात को थोड़ा विस्तार से समझिए। मैं एक छोटे से चित्र द्वारा आपको समझाता हूँ, ध्यान से देखिएगा। दोस्तों, मान लीजिए कि रामू के पास में इतनी ज़मीन थी, इसमें वह आराम से खेती कर रहा था, लेकिन अब रामू जो है वो बूढ़ा हो चला है और उसके चार बेटे हैं। अब चार बेटे में रामू के जाने के बाद यह ज़मीन का बंटवारा होना है, तो यह चार बराबर भागों में बट जाएगी।
एक रामू के पहले बेटे की, एक दूसरे की, एक तीसरे की और एक चौथे की। अब रामू के चार बेटे ज़रूरी नहीं है कि खेती ही करें। मान लीजिए कि उसके पहले बेटे ने यहाँ पर एक मकान बना लिया, आलीशान इमारत टाइप से रहने लगा और वो किसी और बिजनेस में लग गया। तो बचे हुए तीन हिस्से में अलग-अलग तीन भाई खेती करेंगे तो उसका उत्पादन उतना नहीं होगा जितने की मिला करके इस हिस्से में हुआ करता था, है ना। तो आप समझ गए हैं कि इसका आकार छोटा कैसे हो रहा है जोतों का और अलाभप्रद क्यों होता जा रहा है। मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, किसान वैकल्पिक रोजगार न होने के कारण सीमित भूमि से अधिकतम पैदावार लेने की कोशिश करते हैं, अतः कृषि भूमि पर बहुत अधिक दबाव है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं वाणिज्यिक कृषि की। दोस्तों, इस प्रकार की जो खेती होती है, कृषि होती है, उसके मुख्य लक्षण आधुनिक निवेशों जैसे अधिक पैदावार देने वाले बीजों, रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों के प्रयोग से उच्च पैदावार प्राप्त करना है। आप समझ पाए इस पैराग्राफ का अर्थ क्या है? इसमें हमें साधारण तरीके से ये बता दिया गया है कि जब हम बात वाणिज्यिक कृषि की करते हैं तो इसका अर्थ ये होता है कि इसका जो मुख्य लक्षण है हम इस प्रकार से देख सकते हैं कि आधुनिक निवेश जो होते हैं, जैसे कि अधिक पैदावार देने वाले हाइब्रिड सीड्स को आप उदाहरण में ले सकते हैं, है ना। रासायनिक उर्वरकों का, का उर्वरकों का और कीटनाशकों का प्रयोग किया जाता है जिससे कि अधिक मात्रा में उत्पाद उपलब्ध हो, पैदावार ज़्यादा से ज़्यादा प्राप्त हो जाए। दोस्तों, कृषि के वाणिज्यीकरण का स्तर विभिन्न प्रदेशों में अलग-अलग यानी कि भिन्न-भिन्न है। उदाहरण के लिए हरियाणा और पंजाब में चावल वाणिज्य की एक फसल है, लेकिन अगर हम बात करें ओडिशा की तो ओडिशा में यह एक जीविका फसल है। आप समझ रहे हैं ना, वाणिज्यिक फसल और जीविका फसल दोनों में अंतर है। ठीक है दोस्तों, रोपण कृषि भी एक प्रकार की वाणिज्यिक खेती ही तो है, ठीक है ना। रोपण कृषि क्या है? एक प्रकार की वाणिज्यिक खेती है। दोस्तों, इस प्रकार की खेती में लंबे चौड़े क्षेत्र में एकल फसल बोई जाती है, यानी एक ही फसल बोई जाती है। रोपण कृषि उद्योग और कृषि के बीच एक इंटरफेस है, यानी कि अंतरापृष्ठ है। दोस्तों, इसे थोड़ा विस्तार से समझिए। रोपण कृषि जो है वो एक व्यापक क्षेत्र यानी बड़े क्षेत्र में की जा रही है, है ना, और अत्यधिक पूंजी जो है श्रमिकों की सहायता से ही इसमें की जाती है निवेश, ठीक है ना। दोस्तों, इससे प्राप्त जितना भी उत्पादन है, उत्पादन उद्योग है, इसमें कच्चे माल के रूप में प्रयोग किया जाता है। भारत में चाय, कॉफ़ी, रबड़, गन्ना, केला, ये जितने भी नाम अभी आपके सामने लिए हैं, यह सब कुछ महत्वपूर्ण रोपण फसलें हैं। इसका क्या अर्थ है कि यह सभी कुछ जो है एक व्यापक क्षेत्र में की जाने वाली कृषि के अंतर्गत यानी रोपण कृषि के अंतर्गत आती है। अलग-अलग प्रकार के जब भी हम उदाहरण देखते हैं तो हमारे लिए परिभाषा, पैराग्राफ, कहानी समझना सरल हो जाता है। दोस्तों, असम और उत्तरी बंगाल में चाय, कर्नाटक में कॉफ़ी वहाँ की मुख्य रोपण फसलें हैं। मैं अंडरलाइन भी कर देता हूँ, यह पूछे जाने वाले प्रश्नों में से एक है। आपसे एमसीक्यूज़ के तौर पर अगर इस अध्याय से कुछ प्रश्न पूछे गए तो संभव है कि यह प्रश्न भी आ सकते हैं कि बताइए कि असम में और उत्तरी बंगाल में कौन सी रोपण कृषि है। उदाहरण दिए जाएंगे, आपका उत्तर होना चाहिए चाय, ठीक है ना। कर्नाटक में कौन सी है? कॉफ़ी, ठीक है ना। और वहाँ की मुख्य रोपण फसलें यही हैं। चूँकि दोस्तों रोपण कृषि में उत्पादन किसके लिए किया जाता है? बिक्री के लिए किया जाता है, इसीलिए इसके विकास में परिवहन और संचार साधन से संबंधित उद्योग और बाजार ये महत्वपूर्ण योगदान देते हैं, क्योंकि साधन ही नहीं मिलेंगे तो उत्पादन को एक स्थान से दूसरे स्थान तक कैसे पहुंचाया जाएगा, और बाजार का होना भी ज़रूरी है, है ना, जो कि मांग आपूर्ति के सिद्धांतों पर काम करता है। यह हम अर्थशास्त्र का विषय है, अर्थव्यवस्था में पढ़ेंगे यानी इकोनॉमी में। फिलहाल भूगोल पे रहते हैं, है ना। अब बात करते हैं दोस्तों शस्य प्रारूप की। दोस्तों आपने भारत की भौतिक विविधताओं यानी हमने भारत की भौतिक विविधताओं और संस्कृतियों की बहुलताओं के संबंध में अध्ययन किया है, पढ़ा है। एक मिनट रुकिए, इस चित्र को देखिए। उत्तर पूर्व में बांस की कृषि की जा रही है, यह उसका चित्र है। आप याद रखेंगे उत्तर पूर्व मतलब मैं भारत के कौन से हिस्से की बात कर रहा हूँ, मुझे उम्मीद है आप समझ गए, है ना। मोटे तौर पर मान लीजिए कि यह भारत को भारत जैसा नक्शा है और यह है उत्तर और यह है पूर्व, तो मैं इस हिस्से की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो उत्तर पूर्व में बांस की कृषि का यह चित्र था। दोस्तों फिलहाल शस्य प्रारूप को समझते हैं। अपने भारत मतलब हमने भारत की भौतिक विविधताओं और संस्कृति की बाहुलताओं के विषय में ज़रूर पढ़ा है, निसंदेह पढ़ा है, अध्ययन किया है। दोस्तों ये देश में कृषि पद्धतियों और शस्य प्रारूपों में प्रतिबिंबित होता है। यह हमें देखने को भी मिलता है अलग-अलग विधियों में, पद्धतियों में, ठीक है दोस्तों। इसीलिए देश में बोई जाने वाली फसलों में अनेक प्रकार के खाद्यान्न और रेशे वाली फसलें, सब्जियां, फल, मसाले आदि शामिल हैं। दोस्तों भारत में तीन शस्य ऋतुएं हैं जो कुछ इस प्रकार से हैं। कौन-कौन सी? रबी, खरीफ और जायद। यह बिल्कुल भी अतिशयोक्ति नहीं है अगर मैं आपसे कहूं कि यह भी हमने पढ़ा है। आप कहेंगे सर बिल्कुल पढ़ते आ रहे हैं हम कक्षा छः से। दोस्तों हम जानते हैं कि रबी फसलों को शीत ऋतु में अक्टूबर से दिसंबर के मध्य बोया जाता है, है ना। और ग्रीष्म ऋतु में यानी गर्मी के मौसम में अप्रैल से जून के बीच में से काट लिया जाता है।
अब इसमें कौन सी फसलें आती हैं? तो है गेहूं, जौ, मटर, चना और सरसों। ये कुछ मुख्य रबी फसलें हैं। सिर्फ इतनी ही नहीं है, याद रखिएगा, ये उनमें से मुख्य हैं। दोस्तों, यद्यपि ये फसलें देश के विस्तृत भाग में बोई जाती हैं, उत्तर और उत्तरी पश्चिम राज्य जैसे पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश गेहूं और अन्य रबी फसलों के उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण राज्य हैं। हमसे पहले ही कहा गया है कि ये फसलें दोस्तों ऐसे तो देश के विस्तृत भाग में बोई जाती हैं, लेकिन ये जो नाम दिए गए हैं हमारे सामने, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश, ये गेहूं और अन्य रबी फसलों के उत्पादन के लिए आप याद रखिएगा कि महत्वपूर्ण राज्य हैं। आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से गेहूं की फसलों के गेहूं और अन्य रबी फसलों के उत्पादन के लिए कौन सा राज्य महत्वपूर्ण है? और मान लीजिए तीन ऑप्शन कुछ और आ जाते हैं और एक ऑप्शन आ जाता है हिमाचल प्रदेश, तो आपको उस समय हिमाचल प्रदेश पर टिक करना होगा यदि विकल्प में बाकी के ऑप्शन ना हो तो। ठीक है ना? उम्मीद है आप समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। दोस्तों, शीत ऋतु में शीतोष्ण पश्चिमी विक्षोभों से होने वाली वर्षा इन फसलों के अधिक उत्पादन में सहायक होती है। ठीक है ना? यानी कि पश्चिमी क्षेत्रों से जो वर्षा होती है वह इस इन फसलों के लिए सहायक होती है अधिक उत्पादन के लिए। दोस्तों, पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और राजस्थान के कुछ भागों में हरित क्रांति की सफलता भी उपर्युक्त रबी फसलों की वृद्धि में एक महत्वपूर्ण कारक है। याद रखिएगा, महत्वपूर्ण कारक जो है ना फसलों की वृद्धि में, वो कौन है? हरित क्रांति की सफलता। ठीक है ना? हरित क्रांति मतलब पंचवर्षीय योजनाओं में उद्देश्य रखा गया था कि भैया खेती जो है अधिकतम की जाएगी, इतना उत्पादन होना चाहिए। हाइब्रिड सीड्स का उपयोग पंजाब पंजाब हरियाणा जैसे क्षेत्रों में किया गया और परिणाम स्वरूप अधिक फसलें वहाँ पर पैदा की गई। ठीक, अधिक फसलें से तात्पर्य अधिक उत्पादन से। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, खरीफ फसलों की बात करेंगे। ये देश के विभिन्न क्षेत्रों में मानसून के आगमन के साथ बोई जाती है, यानी कब? सितंबर अक्टूबर में, और काट ली जाती है। ठीक है ना? और इस ऋतु में बोई जाने वाली मुख्य फसलों के जो नाम है वो है चावल, मक्का, ज्वार, बाजरा, तुर यानी अरहर, मूंग, उड़द, कपास, जूट, मूंगफली और सोयाबीन। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि याद रखिएगा, रबी और खरीफ की फसलों के ये जो मुख्य उदाहरण हैं ये है ना, इनमें से भी एमसीक्यूज पूछे जा सकते हैं, यानी कि सही विकल्प। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। चावल की खेती मुख्य रूप से असम, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, केरल और महाराष्ट्र, विशेषकर कोंकण तटीय क्षेत्रों, उत्तर प्रदेश और बिहार में की जाती है। दोस्तों, पिछले कुछ सालों में, वर्षों में चावल पंजाब और हरियाणा में बोई जाने वाली महत्वपूर्ण फसल बन गई है। कौन? चावल। कहाँ पर? पंजाब और हरियाणा में। क्या बन गई है? महत्वपूर्ण फसल बन गई है। ठीक है दोस्तों, असम, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में धान की तीन फसलें कौन कौन सी? औस, अमन और बोरो बोई जाती है। ठीक है ना। अब हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों। रबी और खरीफ फसल ऋतुओं के बीच ग्रीष्म ऋतु में यानी गर्मी के समय में जो फसलें बोई जाती हैं उसे कहा जाता है जायद फसलें। अब आप कहेंगे कि इसमें क्या बोया जाता है, तो मैं आपको बता दूं इसमें बोए जाते हैं सब्जियां और फल, जैसे तरबूज, खरबूजे, खीरे, सब्जियों और चारे की जो फसल होती है उसकी खेती की जाती है। दोस्तों, गन्ने की फसल को तैयार होने में लगभग एक वर्ष लगता है, यानी एक साल लगता है। ठीक है, अब बात करेंगे मुख्य फसलों की। दोस्तों, मिट्टी, जलवायु और कृषि पद्धति में अंतर के कारण देश के विभिन्न क्षेत्रों में अनेक प्रकार की खाद्य और अखाद्य फसलें उगाई जाती हैं। ठीक है ना। भारत में उगाई जाने वाली मुख्य फसलों की अगर हम बात करेंगे ना तो कौन सी है? चावल, गेहूं, मोटे अनाज, दालें, चाय, कॉफ़ी, गन्ना, तिलहन, कपास और जूट आदि। दोस्तों, बात करते हैं चावल की। दोस्तों, भारत में अधिकांश लोगों का खाद्यान्न चावल है। हो सकता है आपको भी चावल अपने भोजन में पसंद हो, प्रिय हो। दोस्तों, हमारा देश चीन के बाद दूसरा सबसे बड़ा चावल का उत्पादक है। ठीक है ना, उत्पादक देश है। दोस्तों, यह एक खरीफ की फसल है, है ना। दोस्तों देखिए, यह इस किताब की खासियत है। क्या पहले हमने रबी की फसल देखी और उसके उदाहरण पढ़े, फिर खरीफ की फसलें देखी और उसके उदाहरण पढ़े, और जायद की भी। लेकिन अब जब हम फसलों को पढ़ रहे हैं तो हमें अलग से बताया गया है यहाँ पर कि ये किसकी फसल है, रबी की या खरीफ की। तो आप ऐसा समझ लीजिए कि रिविज़न भी यहीं पर हो रहा है, है ना। दोस्तों, तो हम बात कर रहे थे चावल की कि यह एक खरीफ की फसल है जिसे उगाने के लिए उच्च तापमान यानी 25 डिग्री सेल्सियस के ऊपर होना चाहिए और अधिक आर्द्रता यानी नमी चाहिए 100 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वर्षा वाले क्षेत्र की आवश्यकता इसमें होती है। और कम वर्षा वाले क्षेत्रों में इसे सिंचाई करके उगाया जाता है। मैदान में कटाई के लिए तैयार चावल की फसल आप देख सकते हैं। इसे देखिए, यह है नक्शा चावल के लिए भारत का नक्शा, ठीक है ना। यहाँ पर यह जो रंग है यह हमें बता रहा है प्रमुख क्षेत्रों के विषय में, और यह है गौण क्षेत्र, ठीक है ना। यानी कहाँ पर नमीयुक्त क्षेत्र मिल जाते हैं वो यह रंग से बताया जा रहा है, और कहाँ पर सिंचाई करके उगाया जाता है वो इस रंग से, ठीक है ना। मुझे उम्मीद है आप समझ पा रहे हैं कौन कौन से क्षेत्र में चावल की अधिकता है, बोई जाती है, ठीक है ना। ओके दोस्तों, चावल उत्तर और उत्तर पूर्वी मैदानों, तटीय क्षेत्रों और डेल्टाई प्रदेशों में उगाया जाता है। नहरों के जाल और नलकूपों की सघनता के कारण पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और राजस्थान के कुछ कम वर्षा वाले क्षेत्रों में चावल की फसल उगाना संभव हो पाया है। क्यों संभव हो पाया है? नहरों के जाल और नलकूपों की सघनता के कारण। ठीक है, अब जब हमने चावल की बात कर ली है तो आ जाते हैं गेहूं पर। दोस्तों, गेहूं भारत की दूसरी सबसे महत्वपूर्ण खाद्यान्न फसल है, है ना। रोटी किसे नहीं पसंद है दोस्तों, जो देश के उत्तर और उत्तर पश्चिमी भागों में पैदा की जाती है। गेहूं की फसल की बात कर रहा हूं। रबी की फसल को उगाने के लिए शीत ऋतु और पकने के समय खिली धूप की आवश्यकता होती है। उसे उगाने के लिए समान रूप से वितरित 50 से 75 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा की आवश्यकता होती है। याद रखिए, समान रूप से, ठीक है ना। दोस्तों, देश में गेहूं उगाने वाले दो मुख्य क्षेत्र हैं, याद रखिएगा इनके नाम। देश में गेहूं उगाने वाले दो मुख्य क्षेत्र कौन से हैं? उत्तर है उत्तर पश्चिम में गंगा सतलुज का मैदान और दक्कन का काली मिट्टी वाला प्रदेश। ठीक है, आप समझ पा रहे हैं। दोस्तों, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार और राजस्थान के कुछ भाग गेहूं पैदा करने वाले मुख्य राज्य हैं। अब बात करेंगे मोटे अनाज की, यानी मिलेट्स की। दोस्तों, ज्वार, बाजरा, रागी ये सभी भारत में उगाए जाने वाले मुख्य मोटे अनाज हैं। यद्यपि इन्हें मोटा अनाज कहा जाता है, लेकिन इनमें पोषक तत्वों की मात्रा अत्यधिक होती है। ठीक है ना दोस्तों, मैं आपको बता दूं, रागी की अगर हम बात करें ना तो इसमें प्रचुर मात्रा में आयरन यानी कि लोहा होता है, कैल्शियम भी होता है और सूक्ष्म पोषक और भूसी मिलती है। ठीक है, और क्षेत्रफल और उत्पादन की दृष्टि से ज्वार देश की तीसरी महत्वपूर्ण खाद्यान्न फसल है। आप समझ रहे हैं, चावल और गेहूं के बाद की बात कर रहे हैं। दोस्तों, यह फसल वर्षा पर निर्भर होती है ज्वार की। अधिकतर आर्द्र क्षेत्रों में यानी नमी वाले क्षेत्रों में उगाए जाने के कारण इसके लिए सिंचाई की आवश्यकता होती है यानी इरिगेशन की। और इसके प्रमुख उत्पादक राज्यों का जब जिक्र आता है तो हमारे सामने आते हैं नाम महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश के। ठीक है ना भाई, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश में जो है ज्वार प्रमुख रूप से उत्पादित की जाती है। ठीक दोस्तों, अब ज्वार की बात हो गई है तो बात करते हैं बाजरे की। दोस्तों, यह बलुआ और उथली काली मिट्टी पर उगाया जाता है। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको और याद दिला दूं, मान लीजिए कि हमसे पूछा गया कि निम्न में से मोटे अनाज कौन से हैं, तो याद रखिए कि ये सब जो अभी अब हम पढ़ रहे हैं ना, ज्वार, बाजरा, रागी, ये सब मिलेट्स में आते हैं, तो आप याद रखिएगा, इसमें गेहूं अथवा चावल को टिक मत कीजिएगा।
दोस्तों, यह बलुआ और उथली काली मिट्टी पर उगाया जाता है। राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और हरियाणा इसके मुख्य उत्पादक राज्य हैं। दोस्तों, रागी शुष्क प्रदेशों की फसल है, ठीक है ना, बात हम बाजरे की ही कर रहे हैं। और यह लाल, काली, बलुआ, दोमट और उथली काली मिट्टी पर अच्छी तरह उगाई जाती है। याद रखिए, मिट्टी के नाम भी हमें बताए गए हैं और हमने यह पढ़ा भी है। दोस्तों, रागी के प्रमुख उत्पादक राज्यों की जब बात आती है तो नाम आता है कर्नाटक का, हिमाचल प्रदेश का, उत्तराखंड, सिक्किम, झारखंड के साथ अरुणाचल प्रदेश का, ठीक है ना, आप याद रखिएगा। अब हम बात करते हैं मक्का की। दोस्तों, यह एक ऐसी फसल है यानी मक्का जो खाद्यान्न व चारा दोनों रूप में प्रयोग होती है और यह एक खरीफ की फसल है। जैसे हमने चावल के लिए भारत का नक्शा देखा था, वैसे ही यहाँ पर गेहूं के लिए दिखाया गया है, ठीक है ना, आप समझ सकते हैं कहाँ कहाँ पर गेहूं की पैदावार अधिक की जा रही है। ये प्रमुख क्षेत्रों को दर्शा रहा है, है ना, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो हम बात कर रहे थे जो 21 डिग्री सेल्सियस से 27 डिग्री सेल्सियस तापमान में और पुरानी जलोढ़ मिट्टी पर अच्छी प्रकार से उगाई जाती है। मक्के की बात हो रही है दोस्तों, है ना। दोस्तों, बिहार जैसे कुछ राज्यों में मक्का रबी की ऋतु में भी उगाई जाती है, है ना, आश्चर्य की बात। दोस्तों, आधुनिक प्रौद्योगिक निवेशों जैसे उच्च पैदावार देने वाले बीजों, उर्वरकों और सिंचाई के उपयोग से मक्का का उत्पादन बढ़ा है। कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना मक्का के मुख्य उत्पादक राज हैं, राज्य हैं। इसमें आप तेलंगाना का नाम ज़रूर याद रखिएगा। दोस्तों, अब बात करते हैं मक्का की कृषि पर। दोस्तों, ये तस्वीर आप देख रहे हैं, आप देख रहे हैं कि भुट्टे में से जो है भुट्टे निकाले जा रहे हैं यहाँ पर इस फसल से, और फिर इससे मक्का जो है वह प्राप्त होगी। अब दालों पर आते हैं। भारत विश्व में दालों का सबसे बड़ा उत्पादक तथा उपभोक्ता है। याद रखिए, दालों का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? भारत है। और उपभोग कौन कर रहा है? भारत कर रहा है। दोस्तों, शाकाहारी खाने में दालें सबसे अधिक प्रोटीन दायक होती हैं, यानी इसमें सबसे अधिक प्रोटीन मिलता है। तुर यानी अरहर, उड़द, मूंग, मसूर, मटर और चना भारत की मुख्य दलहनी फसलें हैं। नाम याद रहेंगे आपको। तूर यानी अरहर, उड़द, मूंग, मसूर, मटर और चना। दोस्तों, अब हमसे बोल रहे हैं कि क्या आप बता सकते हैं कि इनमें से कौन सी दालें खरीफ में और कौन सी दालें रबी में उगाई जाती हैं? तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि दालों को कम नमी की आवश्यकता होती है और इन्हें शुष्क परिस्थितियों में भी उगाया जा सकता है। फलीदार फसलें होने के नाते जह, जो अरहर है उसको छोड़कर अन्य सभी दालें वायु से नाइट्रोजन ले लेती हैं और भूमि की उर्वरता को बनाए रखती हैं। अतः इन फसलों को आमतौर पर अन्य फसलों के आवर्तन यानी रोटेटिंग में बोया जाता है। भारत में मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और कर्नाटक दाल के मुख्य उत्पादक राज्य हैं। मुझे उम्मीद है आपको बात समझ में आ गई है। अब हम बात करते हैं खाद्यान्नों के अलावा अन्य खाद्य फसलें। सबसे पहले बात करेंगे गन्ना की। दोस्तों, गन्ना एक उष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय फसल है, है ना। समझिए, यह फसल 21 डिग्री सेल्सियस से 27 डिग्री सेल्सियस तापमान, है ना, और 75 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा वाली उष्ण और आर्द्र जलवायु में बोई जाती है। कम वर्षा वाले प्रदेशों में सिंचाई की आवश्यकता होती है। भाई जहाँ पे वर्षा कम हो रही है वहाँ पे तो सिंचाई करनी ही पड़ेगी। और इसे अनेक मिट्टियों में उगाया जा सकता है तथा इसके लिए बुआई से लेकर कटाई तक काफ़ी शारीरिक श्रम की आवश्यकता होती है। ब्राज़ील के बाद भारत गन्ने का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश है। यह चीनी, गुड़, खांडसारी और शीरा बनाने के काम आता है। यह सब नामों से आप परिचित तो होंगे। भाई चीनी से तो आप रोज़ ही परिचित होते हैं, गुड़ से, खांडसारी और शीरे से भी आप परिचित हैं। अगर नहीं है किसी एक से तो ज़रूर सर्च कीजिएगा। दोस्तों, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, बिहार, पंजाब और हरियाणा गन्ना के प्रमुख उत्पादक राज्य हैं। इसमें मैं अधिक समझा इसलिए नहीं रहा हूं क्योंकि केवल स्थानों और जगहों के नाम दिए गए हैं, है ना, जिन्हें आपको समझना होगा। अब बात करते हैं तिलहन की। दलहन के बाद दोस्तों 2017 के समय में भारत विश्व में चीन के बाद दूसरा बड़ा तिलहन उत्पादक देश था, जैसे कि वर्तमान में चावल के लिए भी है। दोस्तों, सन 2017 में तोरिया के उत्पादन में भारत का विश्व में कनाडा और चीन के बाद तीसरा स्थान था। देश में कुल बोए गए क्षेत्र के 12% भाग पर कई तिलहन की फसलें उगाई जाती हैं। तिलहन में क्या आता है? मूंगफली, सरसों, नारियल, तिल, सोयाबीन, अरंडी, बिनौला, अलसी और सूरजमुखी, इन सब के तेल निकाले जाते हैं, इसलिए इन्हें तिलहन कहा जाता है, है ना। दोस्तों, भारत में उगाई जाने वाली मुख्य तिलहन फसलें यही हैं। इनमें से अधिकतर खाद्य हैं और खाना बनाने में प्रयोग किए जाते हैं। लेकिन दोस्तों, परंतु इनमें से कुछ तेल के बीजों को साबुन प्रसाधन, जिसे श्रृंगार का सामान कहा जाता है, और उबटन उद्योग में कच्चे माल के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, मूंगफली की अगर हम बात करें तो यह खरीफ की फसल है तथा देश में मुख्य तिलहनों के कुल उत्पादन का आधा भाग जो है वो फसल में इसी से प्राप्त होता है। आप चित्र को ध्यान से देखिए। इस चित्र में मैदान में कटाई के लिए तैयार मूंगफली, सूरजमुखी और सरसों आप देख सकते हैं, है ना। ठीक है।
दोस्तों, गुजरात मूंगफली का प्रमुख उत्पादक राज्य है, यानी यहाँ पर मूंगफली जो है प्रमुख रूप से उत्पादित की जाती है। और इसके अतिरिक्त राजस्थान और आंध्र प्रदेश मूंगफली के अन्य मुख्य उत्पादक राज्य हैं। आप याद रखिएगा कि गुजरात के विषय में कहा गया है कि यह मूंगफली का प्रमुख उत्पादक राज्य है और यह बिल्कुल पूछा जा सकता है, सही विकल्प में भी, खाली स्थान में भी, ठीक है ना। याद रखिएगा कि जब भी हम किसी अध्याय को सुने, समझें या पढ़ें, उसका अध्ययन करें, तो हमारा मस्तिष्क जो है वह एक खाली स्थान की तरह न रह जाए। इसलिए इस बात का याद रखिएगा कि क्या कुछ है जो खाली स्थान में पूछा जा सकता है, सही विकल्प में पूछा जा सकता है, प्रश्न के तौर पर आ सकता है। एक विद्यार्थी यानी स्टूडेंट का इस तरह से सोचना भी एक अच्छी बात होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके अतिरिक्त दोस्तों राजस्थान, आंध्र प्रदेश मूंगफली के अन्य मुख्य उत्पादक राज्य हैं 2016-17 के अनुसार, यानी अकॉर्डिंग। दोस्तों अलसी और सरसों जो हैं वो रबी की फसलें हैं, याद रखिएगा आप। तिल उत्तरी भारत में खरीफ की फसल है और दक्षिण भारत में रबी की। अरंडी खरीफ और रबी दोनों ही फसल ऋतुओं में बोया जाता है। अब बात करेंगे चाय की। ये चित्र को देखिए, चाय की कृषि बताई जा रही है। चाय की पत्तियों को चुनती श्रमिक महिलाओं को भी यहाँ पर दिखाया गया है। दोस्तों चाय की खेती रोपण कृषि का एक उदाहरण है। यह अभी हमने इस अध्याय में पहले भी पढ़ा है और यह एक महत्वपूर्ण पेय पदार्थ की फसल है जिसे शुरुआत में अंग्रेज भारत में लाए थे। आज अधिकतर चाय बागानों के मालिक भारतीय हैं। चाय का पौधा उष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु, ह्यूमस और जीवांश युक्त गहरी मिट्टी तथा सुगम जल निकास वाले ढलवा क्षेत्रों में भली भांति उगाया जाता है। चाय की झाड़ियों को उगाने के लिए वर्ष भर कोष्ण, नम और पाला रहित जलवायु की आवश्यकता होती है। दोस्तों वर्ष भर समान रूप से होने वाली वर्षा की बौछारें इसकी कोमल पत्तियों के विकास में सहायक होती है। चाय एक श्रम सघन उद्योग है, इसके लिए प्रचुर मात्रा में सस्ता और कुशल श्रम चाहिए। दोस्तों इसकी ताजगी बनाए रखने के लिए चाय की पत्तियां बागान में ही संसाधित की जाती हैं। चाय के मुख्य उत्पादक क्षेत्रों में असम, पश्चिमी बंगाल में दार्जिलिंग और जलपाईगुड़ी जिलों की पहाड़ियाँ, तमिलनाडु और केरल है। इनके अलावा हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, मेघालय, आंध्र प्रदेश और त्रिपुरा आदि राज्यों में भी चाय उगाई जाती है। दोस्तों सन 2017 में भारत विश्व में चीन के बाद दूसरा बड़ा चाय उत्पादक देश था। आप याद रखिएगा कि 2017 में भारत विश्व में चीन के बाद दूसरा बड़ा चाय उत्पादक देश था, राष्ट्र था, ठीक है ना। अब बात करेंगे चाय के बाद कॉफ़ी की। भाई चाय की बात की जाए और कॉफ़ी की बात ना हो, यह तो अच्छी बात नहीं है, बात तो करनी पड़ेगी। दोस्तों, भारतीय कॉफ़ी अपनी गुणवत्ता के लिए विश्वविख्यात यानी कि वर्ल्ड फेमस है। और मैं आपको बता दूं कि हमारे देश में अरेबिका किस्म की कॉफ़ी पैदा की जाती है, जो आरंभ में यमन से लाई गई थी। यमन कहाँ है दोस्तों, कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है ना। मुझे उम्मीद है आप कमेंट ज़रूर करेंगे अगर आप इस वीडियो में यहाँ तक पहुँच गए हैं तो। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इस किस्म की कॉफ़ी की विश्व भर में अधिक मांग है। इसकी कृषि की शुरुआत बाबा बूदन पहाड़ियों से हुई और आज भी इसकी खेती नीलगिरी की पहाड़ियों के आसपास कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु में की जाती है। दोस्तों, अब कॉफ़ी के बाद हम पहुंचते हैं बागवानी फसलों पर। ऐसा तो नहीं है ना कि मैंने जो पैराग्राफ अभी कॉफ़ी के विषय में पढ़ा वह आपने ध्यान से नहीं सुना। ध्यान से ज़रूर सुनिएगा दोस्तों, स्थानों के भी नाम हैं, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, सब आपको याद रखना है। दोस्तों, 2017 इसमें भारत का विश्व में फलों और सब्जियों के उत्पादन में चीन के बाद दूसरा स्थान था। मैं आपको बता दूं, भारत उष्ण और शीतोष्ण कटिबंधीय दोनों ही प्रकार के फलों का उत्पादक है। भारतीय फलों जिनमें महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश और पश्चिमी बंगाल के आम, नागपुर और चेरापूंजी मेघालय के संतरे, केरल, मिजोरम, महाराष्ट्र और तमिलनाडु के केले, उत्तर प्रदेश और बिहार की लीची और मेघालय के अनानास यानी कि पाइनएप्पल, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और महाराष्ट्र के अंगूर तथा हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर के सेब, नाशपाती, खुबानी और अखरोट की विश्व भर में बहुत मांग है। ठीक है, मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अब आगे बढ़ते हैं, इस चित्र को ज़रूर देखिएगा, कौन नहीं देखना चाहेगा इन चित्रों को। अखरोट का यह चित्र है, यह सेब और यह अनार के चित्र हैं, है ना। दोस्तों, भारत का मटर, फूलगोभी, प्याज, बंदगोभी, टमाटर, बैगन और आलू उत्पादन में भी प्रमुख स्थान है। ठीक है, याद रखेंगे आप, चित्र में देखिएगा, मटर, फूलगोभी, टमाटर, बैगन, सब देख पा रहे हैं। ठीक है, अब बात करते हैं अखाद्य फसलों की, है ना। यह आपके लिए नया नहीं होना चाहिए, अखाद्य फसलें। इसमें सबसे पहले बात करते हैं रबड़ की। दोस्तों, रबड़ जो है भूमध्य रेखीय क्षेत्र की फसल है, भूमध्य रेखीय क्षेत्र की फसल है रबड़, ठीक है ना। परंतु विशेष परिस्थितियों में उष्ण और उपोष्ण क्षेत्रों में भी उगाई जाती है। इसको 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा और 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान वाली नम और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है, ठीक है ना। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि रबड़ एक महत्वपूर्ण कच्चा माल है जो उद्योगों में प्रयुक्त होता है। इसके मुख्य रूप से इसे मुख्य रूप से केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और मेघालय में गारो पहाड़ियों में उगाया जाता है।
अब बात करेंगे रेशेदार फसलों की, ठीक है ना। दोस्तों इसमें आप याद रखिएगा खाद्य फसलों में नाम जो है कौन से दिए गए हैं, आ, केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, मेघालय, गारो की पहाड़ियों में उगाया जाता है। इससे अगर कोई सही विकल्प पूछा गया तो आपसे यह नहीं पूछा जाएगा कि रबड़ जो है कहाँ उगाई जा रही है, जहाँ तक संभावना है कोई एक नाम दे दिया जाएगा और पूछ लिया जाएगा कि यहाँ पर कौन सी जो है फसल उगाई जाती है। आप याद रखिएगा खास करके गारो पहाड़ियों को, है ना। ठीक, बात करते हैं रेशेदार फसलों की। दोस्तों कपास, जूट, सन और प्राकृतिक रेशम भारत में उगाई जाने वाली चार मुख्य रेशेदार फसलें हैं। इनमें से पहली तीन मिट्टी में फसल उगाने से प्राप्त होती हैं और चौथा रेशम के कीड़े के कोकून से प्राप्त होता है। और रेशम के कीड़े के कोकून से जो प्राप्त होता है उसे मलबरी के पेड़ की हरी पत्तियों पर वह पलता है। रेशम उत्पादन के लिए रेशम के कीड़ों का पालन रेशम उत्पादन यानी सेरिकल्चर कहा जाता है, कहलाता है। याद रखिएगा सेरिकल्चर किसे कहा जाता है? रेशम उत्पादन के लिए रेशम के कीड़ों का पालन ही रेशम उत्पादन यानी सेरिकल्चर कहलाता है। अब बात करेंगे कपास की। दोस्तों भारत को कपास के पौधे का मूल स्थान माना जाता है। सूती कपड़ा उद्योग में कपास एक मुख्य कच्चा माल है। कपास उत्पादन में भारत का विश्व में चीन के बाद दूसरा स्थान है, है ना, 2017 के अनुसार। दक्कन पठार के शुष्कतर भागों में काली मिट्टी कपास उत्पादन के लिए उपयुक्त मानी जाती है। इस फसल को उगाने के लिए उच्च तापमान, हल्की वर्षा या सिंचाई, 2010 पाला रहित दिन और खिली धूप की आवश्यकता होती है। यह खरीफ की फसल है, मैं आपको बता दूं, और इसे जो है पककर तैयार होने में 6 से 8 महीने लगते हैं। इस चित्र को देखिए, यह कपास की कृषि का चित्र है। दोस्तों महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश कपास के मुख्य उत्पादक राज्य हैं। अब बात करेंगे जूट की। दोस्तों जूट को सुनहरा रेशा कहा जाता है। जूट की फसल बाढ़ के मैदानों में जल निकास वाली उर्वरक मिट्टी में उगाई जाती है, जहां पर हर वर्ष बाढ़ से आई नई मिट्टी जमा होती रहती है। ठीक है ना। कहाँ उगाई जाती है दोस्तों? कहाँ पर? जूट की फसल बाढ़ के मैदानों में जल निकास वाली, यानी जहाँ से जल का निकास है, ऐसी उर्वरक मिट्टी में उगाई जाती है, जहाँ पर क्या होता है, हर वर्ष बाढ़ से आई हुई जो नई मिट्टी होती है वह जमा होती रहती है। हम जूट की बात कर रहे हैं, ठीक है ना दोस्तों। इसके बढ़ने के समय उच्च तापमान यानी हाई टेम्परेचर की आवश्यकता होती है। अब नाम आएंगे, पश्चिम बंगाल, बिहार, असम और उड़ीसा तथा मेघालय जूट के मुख्य उत्पादक राज्य हैं और इसका प्रयोग बोरियां, चटाई, रस्सी, तंतु व धागे गलीचे और दूसरी दस्तकारी की वस्तुएं बनाने में किया जाता है। दोस्तों, इसकी उच्च लागत के कारण और कृत्रिम रेशों और पैकिंग सामग्री, विशेषकर नाइलॉन की कीमत कम होने के कारण बाजार में इसकी मांग धीरे-धीरे कम हो रही है। ठीक है, अब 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 हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं प्रौद्योगिकी और संस्थागत सुधार की। दोस्तों, जैसा कि पहले बताया गया है कि भारत में कृषि हजारों वर्षों से की जा रही है, लेकिन प्रौद्योगिकी और संस्थागत परिवर्तन के अभाव में, टेक्नोलॉजी के अभाव में लगातार भूमि संसाधन के प्रयोग से कृषि का विकास अवरुद्ध हो जाता है, यानी रुक जाता है, तथा इसकी गति जो है वह हो जाती है भैया मंद, है ना, यानी धीमी। और सिंचाई के साधनों का विकास होने के बाद भी देश के एक बहुत बड़े भाग में अभी भी किसान खेती-बाड़ी के लिए मानसून और भूमि की प्राकृतिक उर्वरता पर निर्भर हैं। उम्मीद है पैराग्राफ आप समझ रहे हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, बढ़ती हुई जनसंख्या के लिए यह एक महत्वपूर्ण चुनौती है। 60% से भी जो है हमें कहा जा रहा है कि अधिक लोगों को, 60% से भी अधिक लोगों को आजीविका प्रदान करने वाली कृषि में कुछ गंभीर तकनीकी एवं संस्थागत सुधार लाने की आवश्यकता है। बात बिल्कुल ठीक है, आवश्यकता है। दोस्तों, स्वतंत्रता के बाद देश में संस्थागत सुधार करने के लिए जोतों की चकबंदी, सहकारिता तथा जमींदारी आदि समाप्त करने को प्राथमिकता दी गई। प्रथम पंचवर्षीय योजना, जिसका जिक्र अभी हम कर रहे हैं, इसमें भूमि सुधार मुख्य लक्ष्य था। मुख्य लक्ष्य क्या था? भूमि का सुधार करना। दोस्तों, भूमि पर पुश्तैनी अधिकार के कारण यह टुकड़ों में बंटती जा रही थी, जिसकी चकबंदी करना अनिवार्य हो गया था। भूमि सुधार के कानून तो बने, लेकिन इनके लागू करने में दोस्तों ढील की गई। 1960 और 70 के दशकों में भारत सरकार ने कई प्रकार के कृषि सुधारों की शुरुआत की। पैकेज टेक्नोलॉजी पर आधारित हरित क्रांति तथा श्वेत क्रांति, ऑपरेशन फ्लड जैसी कृषि सुधार के लिए कुछ रणनीतियां आरंभ की गई, परंतु इसके कारण विकास कुछ क्षेत्रों तक ही सीमित रह गया। दोस्तों, इसीलिए 1980 तथा 1990 के दशक में व्यापक भूमि विकास कार्यक्रम शुरू किया गया, जो संस्थागत और तकनीकी सुधारों पर आधारित था। इस दिशा में उठाए गए कुछ महत्वपूर्ण कदमों में सूखा, बाढ़, चक्रवात, आग तथा बीमारी के लिए फसल बीमा के प्रावधान और किसानों को कम दर पर ऋण सुविधाएं प्रदान करने के लिए ग्रामीण बैंकों, सहकारी समितियों और बैंकों की स्थापना सम्मिलित थी। अगर ये सब नहीं होता दोस्तों तो लोगों की हिम्मत ही नहीं पड़ती कि वह ये सब कुछ कर पाएँ, इस दिशा में आगे कदम उठाएं। और इसीलिए हमें यहाँ पर बताया गया है कि महत्वपूर्ण कदमों में सूखा, बाढ़, चक्रवात, आग, बीमारी, इन सभी के लिए फसल बीमा बहुत आवश्यक था। किसानों को कम दरों पर ब्याज, मतलब कम दरों पर लोन देना भी ज़रूरी था, है ना। और किसकी हेल्प ली गई, किसके सहायता ली गई? ग्रामीण बैंकों से, सहकारी समितियों से, और बैंकों की स्थापना इसमें सब कुछ सम्मिलित थे, ठीक है ना। सॉरी दोस्तों, किसानों के लाभ के लिए भारत सरकार ने किसान क्रेडिट कार्ड और व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा योजना PAIS भी शुरू की। नाम याद रखिएगा दोस्तों। इसके अलावा आकाशवाणी और दूरदर्शन पर किसानों के लिए मौसम की जानकारी के बुलेटिन और कृषि कार्यक्रम प्रसारित किए जाते थे जाते हैं। दोस्तों, किसानों को बिचौलियों और दलालों के शोषण से बचाने के लिए न्यूनतम सहायता मूल्य और कुछ महत्वपूर्ण फसलों के लाभदायक खरीद मूल्यों की सरकार घोषणा करती है। अब दोस्तों हम ये जानकारी पढ़ेंगे जो है भूदान ग्रामदान। दोस्तों, महात्मा गांधी ने विनोबा भावे, जिन्होंने उनके सत्याग्रह में सबसे निष्ठावान सत्याग्रही की तरह भाग लिया था, को अपना आध्यात्मिक उत्तराधिकारी घोषित किया था। उनकी गांधी जी के ग्राम स्वराज अवधारणा में भी गहरी आस्था थी। दोस्तों, गांधी जी की शहादत के बाद उनके संदेश को लोगों तक पहुंचाने के लिए विनोबा भावे ने लगभग पूरे देश की पदयात्रा की। एक बार जब वे आंध्र प्रदेश के एक गांव पोचमपल्ली में बोल रहे थे तो कुछ भूमिहीन गरीब ग्रामीणों ने उनसे अपने आर्थिक भरण पोषण के लिए कुछ भूमि मांगी। विनोबा भावे ने उनसे तुरंत कोई वायदा तो नहीं किया, परंतु उनको आश्वासन दिया कि यदि वे सहकारी खेती करें तो वे भारत सरकार से बात करके उनके लिए ज़मीन मुहैया करवाएंगे। दोस्तों, अचानक श्री रामचंद्र रेड्डी उठ खड़े हुए और उन्होंने 80 भूमिहीन ग्रामिकों को, ग्रामीणों को 80 एकड़ भूमि बांटने की पेशकश की। इसे भूदान के नाम से जाना गया। बाद में विनोबा भावे ने यात्राएं की और अपना यह विचार पूरे भारत में फैलाया। कुछ जमींदारों ने, जो अनेक गांवों के मालिक थे, भूमिहीनों को पूरा गांव देने की पेशकश भी की। इसे ग्राम दान कहा गया। परंतु कुछ जमींदारों ने तो भूमि सीमा कानून से बचने के लिए अपनी भूमि का एक हिस्सा दान किया था। दोस्तों, विनोबा भावे द्वारा शुरू किए गए इस भूदान ग्रामदान आंदोलन को रक्तहीन क्रांति का भी नाम दिया गया। मुझे उम्मीद है कि यह जानकारी आपको समझ में आई है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
कृषि की राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था, रोजगार और उत्पादन में योगदान। दोस्तों, कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी रही है, है ना, क्योंकि दो तिहाई जनसंख्या इस पर निर्भर करती है, हमने शुरुआत में पढ़ा था। दोस्तों, सकल घरेलू उत्पाद में यानी जीडीपी में कृषि के योगदान का जो अनुपात है वह उन्नीस सौ इक्यावन से लगातार घटने के बाद भी उपरांत भी यह 2010-11 में देश की लगभग बावन प्रतिशत जनसंख्या के लिए रोजगार और आजीविका का साधन थी। दोस्तों, कृषि का सकल घरेलू उत्पाद में घटता अंश गंभीर चिंता का विषय है, क्योंकि कृषि में किसी भी प्रकार की गिरावट और प्रगतिरोध अर्थव्यवस्था के अन्य क्षेत्रों में गिरावट लाएंगे, जो समाज के लिए व्यापक निहितार्थ है, है ना। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि कृषि का जो महत्व है ना, उसको समझते हुए भारत सरकार यानी इंडियन गवर्नमेंट ने इसके आधुनिकीकरण के लिए भरसक प्रयास किए हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ, क्या आपको पता है कि सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी क्या होती है? अगर आपको जानकारी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, है ना। दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। भारतीय कृषि में सुधार लाने के लिए भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, नाम याद रखिएगा, कृषि विश्वविद्यालयों की स्थापना, पशु चिकित्सा सेवाएं और पशु प्रजनन केंद्र की स्थापना, बागवानी विकास, मौसम विज्ञान और मौसम के पूर्वानुमान के क्षेत्र में अनुसंधान और विकास को वरीयता दी गई। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, देखिए तालिका से जो है स्पष्ट हो जाता है, ये जो तालिका दी हुई है, क्या स्पष्ट हो जाता है कि पिछले वर्षों से सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि हुई है। कैसे? तेरह चौदह में चार दशमलव दो, दो हज़ार चौदह पंद्रह में शून्य दशमलव दो ऋण में और दो हज़ार पंद्रह सोलह में एक दशमलव एक। सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि जो हुई है उसको प्रतिशत में यहाँ पर बताया गया है। ठीक है, ओके। तो दोस्तों, हमें यही बताया कि इससे देश में पर्याप्त मात्रा में रोजगार के अवसर उपलब्ध, लेकिन इसके बाद भी नहीं हो रहे हैं। कृषि में विकास दर कम हो रही है, जो कि एक चिंताजनक स्थिति है। दोस्तों, वर्तमान में भारतीय किसान को अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा से एक बड़ी चुनौती का सामना कृषि सेक्टर में विशेष रूप से करना पड़ रहा है। प्रतिस्पर्धा यानी कंपटीशन। दोस्तों, रासायनिक उर्वरकों, है ना, पर सहायकी कम करने से उत्पादन लागत धीरे धीरे क्या हो रही है, बढ़ रही है। और इसके अतिरिक्त कृषि उत्पादों पर आयात कर घटाने से भी देश में कृषि पर यानी खेती पर हानिकारक प्रभाव पड़ा है, दो पड़ा है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि किसान कृषि में पूंजी निवेश कम कर रहे हैं, जिसके कारण क्या हो रहा है, कृषि में रोजगार घटते चले जा रहे हैं, है ना। दोस्तों, अब हम बात करेंगे वैश्वीकरण का किस कृषि पर प्रभाव, ठीक है ना।
यानी ग्लोबलाइजेशन का क्या असर पड़ा है। दोस्तों, वैश्वीकरण कोई नई घटना तो नहीं है। उपनिवेश काल में भी यही स्थिति मौजूद थी। 19वीं शताब्दी की अगर हम बात करें तो तब भी जब यूरोपीय व्यापारी भारत आए तो उस समय भी भारतीय मसाले विश्व के विभिन्न देशों में निर्यात किए जाते थे और दक्षिण भारत में किसानों को इन फसलों को उगाने के लिए प्रोत्साहित किया जाता था, मोटिवेट किया जाता था। दोस्तों, आज भी गर्म मसाले भारत से निर्यात किए जाने वाली मुख्य वस्तुओं में शामिल है। ठीक है दोस्तों, ब्रिटिश काल की अगर हम बात करें तो इसमें अंग्रेज व्यापारी भारत के कपास क्षेत्र की ओर आकर्षित हो गए, अट्रैक्ट हो गए और भारतीय कपास को ब्रिटेन में सूती वस्त्र उद्योग के लिए कच्चे माल के रूप में निर्यात किया गया। दोस्तों, मैनचेस्टर और लिवरपूल में सूती वस्त्र उद्योग भारत में पैदा होने वाली उत्तम किस्म की कपास की उपलब्धता पर फली फूली। हमने 1917 में बिहार में हुए चंपारण आंदोलन के विषय में पढ़ा था, यह गांधी जी द्वारा किया गया था। ठीक है ना, मैं आपको याद दिला दूं, इसकी शुरुआत इसलिए हुई कि इस क्षेत्र के किसानों पर नील की खेती करने के लिए दबाव डाला गया था। और मैं आपको ये भी याद दिला दूं कि यह गांधी जी द्वारा भारत में शुरू किया गया पहला आंदोलन था। ठीक है ना, याद रखिएगा। नील दोस्तों ब्रिटेन के सूती वस्त्र उद्योग के लिए कच्चा माल था। ये किसान इसलिए भड़के दोस्तों क्योंकि उन्हें अपने उपभोग के लिए अनाज उगाने से मना कर दिया गया था। दोस्तों, 1990 के बाद वैश्वीकरण के तहत भारतीय किसानों को कई नई चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। चावल, कपास, रबड़, चाय, कॉफ़ी, जूट, मसालों का मुख्य उत्पादक होने के बावजूद भारतीय कृषि विश्व के विकसित देशों से कंपटीशन करने में, स्पर्धा करने में असमर्थ है, क्योंकि उन देशों में कृषि को अत्यधिक सहायकी दी जाती है। सागौन के क्लोन का ऊतक संवर्धन। ठीक है दोस्तों, आज भारतीय कृषि दोराहे पर है, दोराहे पर है। भारतीय कृषि को सक्षम और लाभदायक बनाना है, बात ठीक है, तो सीमांत और छोटे किसानों की स्थिति सुधारने पर जोर देना होगा। हरित क्रांति ने लंबा चौड़ा वायदा किया, परंतु आज यह कई विवादों से घिरी है। यह आरोप लगाया जाता रहा है कि हरित क्रांति के दौरान रसायनों के अधिक प्रयोग, जलभृतों के सूखने और जैव विविधता विलुप्त होने के कारण भूमि का निम्नीकरण हुआ है। दोस्तों, आज जीन क्रांति संकेत शब्द है जिसमें जननिक इंजीनियरिंग जो है वो सम्मिलित है। मैं आपको बता दूं कि यह जननिक इंजीनियरिंग जो है बीजों की नई संकर किस्मों का आविष्कार है करने में आविष्कार करने में शक्तिशाली पूरक के रूप में जानी जाती है। इस चित्र को देखिए, विकसित एवं विकासशील देशों में कीटनाशकों के भारी उपयोग से संबंधित समस्याएं सामने आ रही हैं।
दोस्तों, वास्तव में कार्बनिक यानी ऑर्गेनिक कृषि यानी खेती का आज अधिक प्रचलन है, क्योंकि यह उर्वरकों तथा कीटनाशकों जैसे कारखानों में निर्मित रसायनों के बिना की जाती है, इसीलिए पर्यावरण पर इसका नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ता। दोस्तों, कुछ अर्थशास्त्रियों का यह भी मानना है कि बढ़ती जनसंख्या के कारण घटते आकार के जोतों पर यदि खाद्यान्नों की खेती ही होती रही तो भारतीय किसानों का भविष्य जो है वह अंधकारमय है। दोस्तों, भारत में लगभग तिरासी दशमलव तीन करोड़ लोग लगभग 25 करोड़ हेक्टेयर भूमि पर निर्भर है। इस प्रकार एक व्यक्ति के हिस्से में औसतन आधा हेक्टेयर से भी कम कृषि भूमि आती है। भारतीय किसानों को शस्यावर्तन करना चाहिए और खाद्यान्नों के स्थान पर कीमती फसलें उगानी चाहिए, है ना दोस्तों। इससे आमदनी अधिक होगी और इसके साथ पर्यावरण निम्नीकरण में कमी आएगी। फलों, औषधीय पौधों, बायोडीजल फसलों, जटरोफा और जोजोबा, फूलों और सब्जियों को उगाने के लिए चावल या गन्ने से बहुत कम सिंचाई की आवश्यकता है। याद रखिएगा आप दोस्तों, भारत में जलवायु विविधता का विभिन्न प्रकार की कीमती फसलें उगाकर उपयोग किया जा सकता है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको यह अध्याय अध्याय में दी गई हर एक जानकारी बहुत सरलता से समझ में आई होगी। और दोस्तों, मेरी यह अपेक्षा है आपसे रहती है कि यदि आपको यह अध्याय समझ में आया हो, यह वीडियो समझ में आया हो, तो आप ज़रूर शेयर कीजिएगा, साझा कीजिएगा इस वीडियो की लिंक को अपने दोस्तों, सहपाठियों, साथियों, मित्रों, परिजनों के साथ में, ताकि वे लोग भी इस वीडियो को देख पाएँ, समझ पाएँ, है ना। जल्द ही मुलाकात होगी अगले अध्याय के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।